Namaskar Doston, Uttar pradesh में मंगेश यादव के कथित फर्जी एनकाउंटर के बाद Uttar pradesh में विधानसभा के भीतर yogi adityanath के यादवों के लिए दिए गए बुलेट ट्रेन चलाने वाले बयान के बाद, टारगेटेड बयान के बाद एक और बड़ा कारनामा Uttar pradesh में हो चुका है। Uttar pradesh के farrukhabad का एक इलाका है नवाबगंज, जहां पर एक गांव पड़ता है उखरा गांव। इस गांव के भीतर यादवों के घरों पर एक के बाद एक, एक के बाद एक बुलडोजर की बड़ी कार्रवाई की गई है और यादवों के 23 घरों को नेस्त नाबूद कर दिया गया है, गिरा दिया गया है। ये घर 1990 के आसपास इस गांव के प्रधान ने इजाजत दी थी कि आप इस ग्राम समाज की बंजर, इस बंजर जमीन के ऊपर आप घर बना लीजिए। प्रधान की इजाजत के बाद इन लोगों ने घर बनाया। उसके बाद अब सरकार कहती है हम यहां योजना लाएंगे और योजना के नाम पर इन यादव बिरादरी के घरों को ढहा दिया गया है, गिरा दिया गया है। तो क्या Uttar pradesh में एक खास जाति के खिलाफ एक साजिश चल रही है? क्या Uttar pradesh के भीतर यही 23 घर, 23 घर, यही उखरा गांव के ये 23 घर किसी और बिरादरी के होते, मुख्यमंत्री जी की सजाती बिरादरी के होते तो क्या गिराए जाते? सवाल बहुत बड़ा है और जवाब भी आपको मालूम है कि अगर सजातीय लोग होते तो क्या गिराए जाते, और इसका जवाब कमेंट में आप नीचे दीजिएगा। यादवों के 23 घरों पर चला दिया गया बुलडोजर दोस्तों, और यह खबर आपके सामने है, दैनिक भास्कर की खबर है। दैनिक भास्कर कहता है farrukhabad में 23 मकानों पर चला बुलडोजर, 50 वर्षों से रह रहे थे यादव, यादव परिवार। अखिलेश बोले यह राजनीतिक क्रूरता है। दैनिक भास्कर की कटिंग हमने यहां पर निकाल कर लगाई है ताकि विश्वसनीयता बनी रहे, विश्वसनीयता खंडित नहीं होनी चाहिए। हम जो दिखा और बता रहे हैं वो 100% संपूर्ण सच आपको दिखा रहे हैं और बता रहे हैं। तो कौन-कौन वो यादव लोग हैं जिनके घरों को गिराया गया है, ये रहे इसके, आपकी स्क्रीन के ऊपर, देखिए, नजर डालिए, नजर डालिए कौन-कौन है, कौन कौन नाम है। देखिए पहला नाम, पहला नाम है farrukhabad के नवाबगंज में यादवों के 23 घरों पर चला दिया बुलडोजर। पहला नाम, पहला नाम यहां पर अनिल कुमार यादव हैं, ये हो गए। दूसरे हैं यहां राजकुमार यादव, तीसरे हैं कृष्ण कुमार यादव, चौथे हैं ब्रजपाल सिंह यादव, पांचवें हैं सुरेंद्र चंद्र या, सुरेश चंद्र यादव, छठे हैं राम प्रकाश यादव, सातवें हैं ब्रह्म किशोर यादव, आठवें हैं भूप सिंह यादव, नवे हैं राम अवतार यादव, दसवें हैं चरण सिंह यादव, ग्यारहवें हैं राजीव यादव और बारहवें हैं जितेंद्र यादव, तेरहवें हैं गुन्नू यादव, ब्रज किशोर यादव चौदहवें हैं, पंद्रहवें हैं ब्रह्मानंद यादव, सोलहवें हैं किशोर राम यादव, सत्रहवें हैं सरोज यादव, अठारहवें हैं गंगा सिंह यादव, उन्नीसवें हैं बलराम सिंह यादव, बीसवें हैं रामकिशन यादव और इक्कीसवें हैं रामचंद्र यादव और रामनिवास यादव जो है बाईसवें हैं। ये बाईस ये बाईस नाम इन मुखियाओं के नाम यहां पर हैं आपकी स्क्रीन के ऊपर। इनके घर गिरा दिए गए हैं, बुलडोजर चला दिया गया है योगी सरकार में। farrukhabad में इन सब के घरों को नेस्तनाबूद कर दिया गया है। कैसे किया गया है आपकी स्क्रीन के ऊपर? एक, दो, तीन, चार, ये चार विंडो हैं, चार तस्वीरें हैं। हम आपको एक एक करके प्ले करके दिखाते हैं, बताते हैं किस तरीके से इन लोगों के घरों को नेस्तनाबूद कर दिया गया। देखिए चल रहा है बुलडोजर, देखते जाइएगा क्योंकि अभी जो आप देखेंगे इसके बाद जो हम yogi adityanath का बयान सुनाएंगे आप कनेक्ट कर पाएंगे कि किस तरीके का अन्याय Uttar pradesh की सरकार कर रही है यहाँ इन लोगों के साथ में, क्योंकि yogi adityanath ने जो कहा था वो हो नहीं रहा है, बिल्कुल नहीं हो रहा। देखिए ये घर कैसे हैं, बताते चलते हैं। ये घर कैसे हैं, कोई लग्जरी घर क्या आपको दिखाई दे रहा है? कोई लग्जरी घर नहीं है, ईंटे का बना हुआ ये घर है। इसमें अगर आप लिंटर देखेंगे तो लिंटर <coughs> इसमें अगर आप लिंटर देखेंगे तो लिंटर भी गुम्मे का लिंटर पड़ा हुआ है। एक खड़ा ईंट का लिंटर है, एक बेड़ा ईंट का लिंटर है। ये तीसरा, अगली तस्वीर आप देखिए, अगली तस्वीर में एक महिला है जो दूध के केन है, दूध के कैन है, उस पर बच्चा बैठा हुआ है, ड्रम रखे हुए हैं, गाड़ी बाहर खड़ी हुई है और उसका घर भी लगभग ऐसा ही बना हुआ है। बहुत लग्जरी घर नहीं है, सामान्य घर है, प्लास्टर तक नहीं करा पाए हैं। तो इन लोगों की स्थिति आप समझ सकते हैं कि किस तरीके की इन लोगों की स्थिति रही होगी और किस तरीके से ये लोग अपना जीवन यापन कर रहे हैं दूध बेचकर। अब देखिए यहाँ पर दीवार तोड़ता हुआ बुलडोजर आपको दिखाई दे रहा है, दीवार तोड़ रहा है। ये चार तस्वीरें हैं, इन तस्वीरों से आगे चलेंगे वक्त लंबा हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं कि घर से निकला हुआ कूलर यहाँ पर रखा हुआ है, यहाँ पर कुछ और सामान है, खटिया खड़ी हुई है, एक, एक जो है हल रखा हुआ है, यहाँ पर कल्टीवेटर या हैरो टाइप का कुछ है, तवा लगे हुए हैं, हैरो है शायद इसको बोलते हैं, और लोग तमाशबीन बन के देख रहे हैं। यहाँ पर एक सोलर है और छोटा छोटा बक्सा है, घर के बच्चे हैं, सब बाहर कर दिए गए हैं। और इसके बाद पुलिस अपना काम करने के लिए आ रही है। पुलिस समझा रही है कि आप लोग यहाँ से जाइए, हम इस पर जो है बुलडोजर चलाएंगे, फलाना ढिमकाना, समझाने की कोशिश। और यहाँ पर देखिए कोई भी घर लग्जरी नहीं है, यहाँ पर कोई घर लग्जरी दोस्तों नहीं है। चारा काटने की मशीन बीच में खड़ी हुई है, ट्यूबवेल ट्यूबवेल खड़ा हुआ है, इससे चारा काटने की मशीन चलती है। और पुलिस वाले यहाँ पर घर तुड़वा रहे हैं। और ये सारे के सारे घर यादवों के घर हैं, जितने भी घर टूट रहे हैं ये सब यादवों के घर हैं एक लाइन से। और ये एक तस्वीर और देख लीजिए आप, चार तस्वीरें हमने आपको पहले पहले दिखाई है, ये पांचवी हो गई, ये छठी हो गई, ये सातवीं हो गई और ये आठवीं हो गई। आठ वीडियो हम आपके लिए लेकर आए हैं। ये देखिए पूरा गांव मूक दर्शक बनकर चुपचाप सहमा हुआ अपना घर टूटता हुआ देख रहा है। सबके घर एक के बाद एक गिराए जा रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपने ये दे, ये देख लिया है कि सबके घर किस तरीके के हैं। अभी आपको सुनाएंगे कि yogi adityanath Uttar Pradesh में किस तरीके से इन लोगों के साथ अन्याय कर रहे हैं। अभी आगे बढ़ते हैं। अखिलेश यादव ने इस पर ट्वीट किया, कहा कि ये है प्रतिशोध से भरी भाजपाई राजनीति का विभत्स चेहरा। भाजपा बसे बसाए घरों को गिराकर सुख पाती है, जिन्होंने अपने घर नहीं बसाए पता नहीं वो दूसरों के घर गिराकर किस बात का बदला लेते हैं। हर गिरते घर के साथ भाजपा भी भाजपा भी और नीचे गिरती जा रही है। अमृतकाल के सूचनार्थ आज लोकसभा farrukhabad में विधानसभा अमृतपुर के ग्राम उखरा में सालों से बचे बसे 25 गरीब परिवारों के घरों पर बुलडोजर चलाकर न जाने कितने बूढ़े, बीमारों, बच्चों, माताओं, बहनों, बेटियों को भरी बरसात में बेघर कर दिया गया। बिल्कुल सही बात कही भाई, भरी बरसात में इस तरीके का घर तो दुश्मन भी नहीं लोगों का गिराता है। इसके बाद सरकार क्या कहती है, अब कहानी यहां से शुरू होती है। ये आया सरकार का पक्ष। इसके बाद सरकार क्या कहती है, अंग्रेजी में कहती है, all the houses were built on encroached government land and multiple notices were issue, issued to vacate the land and and occupants. It's a case in the court. These claims are nothing but propaganda. These claims are nothing but propaganda. सरकार यहां पर हिंदी में बताएं तो ये कह रही है, कह रही है कि ये सारे घर जो है अवैध तरीके से इंक्रोचमेंट करके बने हुए हैं, गवर्नमेंट लैंड पर बन लैंड पर बने हुए हैं। इन लोगों को बहुत बार नोटिस दी जा चुकी है और उसके बाद भी इन लोगों ने अपना सामान वगैरह नहीं हटाया। को केस कोर्ट में भी ये ये लिस्टेड था और ये जो ये वाला जो क्लेम अखिलेश यादव कर रहे हैं ये एक प्रोपोगंडा है, ये इस बात को कहते हैं। अब ये कहते हैं कि इनको बहुत सारी नोटिसेस दी जा चुकी हैं। तो Uttar Pradesh में दोस्तों नोटिसेस तो हम लोग भी जानते हैं कैसे देते हैं। अगर आपका घर गिराना है तो कैसे नोटिस देते हैं, इस इसका एक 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 तरीका मैं आपको बिल्कुल जांचा परखा और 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 देखा हुआ तरीका मैं आपको बता रहा हूँ। ये लोग क्या करते हैं कि अगर आपको नोटिस देना है तो कि एक नोटिस, दो नोटिस, तीन नोटिस की आप हटा लीजिए। पहला नोटिस होता है आप आपने गलत बनाया, दूसरा नोटिस होता है आप हटा लीजिए, तीसरा नोटिस होता है कि हम आकर गिरा देंगे। इन तीनों नोटिस को ये क्या करते हैं, एक ही लिफाफे में अलग अलग तारीखों के नाम से रखते हैं और उसको एक लिफाफे में करके जब गिराने चलते हैं तब थमा देते हैं कि लो भैया तीन नोटिस। लेकिन यहाँ पर भी वो नहीं हुआ है, यहाँ पर भी वो चालबाजी नहीं खेली गई है। यहाँ पर महिलाएं क्या कह रही हैं आप देखिए कि महिलाएं खुद कह रही हैं कि कुछ नहीं मिला भैया, नोटिस फोटिस तो कुछ नहीं मिला। देखिए,
पिंकी नाम है मेरा।
क्या समस्या?
हमारा समस्या है नोटिस कोई ना एकदम गिराने लगे हम तो बैठे थे मकान खाली करा रहे हैं। पहले जानकारी देते सरकारी जगह जमीन थी तो हैंड पंप क्यों ना आगे नाला क्यों जब ईंट रखी थी।
हाँ। पिंकी कह रही हैं, पिंकी नाम है इनका, कह रहे हैं कोई नोटिस वोटिस नहीं मिला, सरकारी ज़मीन थी तो विकास क्यों कराया, हैंडपंप वगैरह और नाली नाला यहाँ पर हम लोगों के लिए क्यों बनवाया अगर सरकारी ज़मीन थी, क्योंकि प्रधान ने तो इनको ज़मीन दे दी थी कि भाई आप घर बनाइए, प्रधान तो सारी चीज़ें वहाँ पर करवा रहा था, लेकिन अब नज़र पड़ गई ज़मीन पर सरकार की। खैर नज़र पड़ गई तो पड़ गई भाई, सरकार ले सकती है ज़मीन, कहीं पर भी ले सकती है, लेकिन उसका एक तरीका होता है, बताते हैं आपको। ये भाई साहब इनको सुन,
अक्षय कुमार ग्राम मुखरा उबरा में मेरा पचासों साल पुराना मकान बना था, जिसमें रह रहे थे और बिना कोई नोटिस बिना कोई सूचना के आज विद फोर्स गिरा दिया गया। कोई सूचना नहीं आज तक दी गई। आज तक जब अधिग्रहण हुआ था तब प्रधान और बिजली विभाग यही कह रहा था मकान छोड़ के अधिग्रहण किया गया। आज तक मुझे यही आश्वासन।
आज तक कोई नोटिस नहीं दी गई। और जब इस जमीन की चर्चा चल रही थी अधिग्रहण करने की, तब भी इन लोगों को ये बताया गया कि घर छोड़कर अधिग्रहण किया गया है। ये सब लोग ये बात बता रहे हैं। अब yogi adityanath क्या कहते हैं बुलडोजर चलाने के ऊपर, इनको भी सुन लीजिए और सुनने के बाद तय कीजिए कि किस तरीके से अंधा कानून चल रहा है। अंधेर नगरी चौपट राजा उत्तर प्रदेश में स्थिति हो चुकी है। अब योगी जी का बयान आप सुनिए, सुनना चाहिए आपको।
अपने आशियाना बनाने के लिए, अपना घर बनाने के लिए अगर किसी गरीब ने सार्वजनिक संपत्ति पर कहीं पर कब्जा किया या उसने अपनी झोपड़ी डाली हुई है तो उस झोपड़ी को तब तक प्रशासन नहीं हटाएगा जब तक कि हम उसके लिए व्यवस्थित कोई सुरक्षित आवास उपलब्ध न करा दें।
तो क्या योगी जी आपने इन लोगों के लिए आवास उपलब्ध करा दिया था तब ये बुलडोजर चलाए? योगी जी आप किस तरीके से बुलडोजर चला रहे थे? क्या इन लोगों को घर मिल चुका है? क्या ये ये जित, ये जितने बुलडोजर चल रहे हैं इन लोगों को नया घर मिल गया है? रहने की व्यवस्था नई नई जगह करा दी गई है सरकार की तरफ से? नहीं कराई गई है। ये ये yogi adityanath का बयान दोबारा सुन लीजिए और देखिए कि किस तरीके से भेदभाव उत्तर प्रदेश के भीतर होता है।
अपने आशियाना बनाने के लिए, अपना घर बनाने के लिए अगर किसी गरीब ने सार्वजनिक संपत्ति पर कहीं पर कब्जा किया या उसने अपनी झोपड़ी डाली हुई है तो उस झोपड़ी को तब तक प्रशासन।
यही घर अगर किसी और जाति के होते, अगर किसी और जाति के होते तो
अपने आशियाना बनाने के लिए, अपना घर बनाने के लिए अगर किसी गरीब ने सार्वजनिक संपत्ति पर कहीं पर कब्जा किया या उसने अपनी झोपड़ी डाली हुई है तो उस झोपड़ी को तब तक प्रशासन नहीं हटाएगा जब तक कि हम उसके लिए व्यवस्थित कोई सुरक्षित आवास उपलब्ध न करा दे।
तो झोपड़े की बात कर रहे हैं, यहां पर तो पचासियों साल से घर बने हुए हैं, पक्के घर बने हुए हैं, छत बनी हुई है। कहां चला चली गई आपका ये आदेश? क्यों नहीं मान रहे आपका ये आदेश yogi adityanath जी लोग? या तो आप झूठ बोल रहे हैं। खैर आगे बढ़ेंगे। अब yogi adityanath का ये बयान उस बयान से थोड़ा अलग है। यहां पर yogi adityanath विधानसभा के भीतर खड़े होते हुए ये बात कहते हैं कि यादव और मुसलमान, सत्रह एफआईआर में नाम थे, गोमती नगर की घटना थी, गोमती नगर के रास्ते में ताज होटल के पास पुल के नीचे पानी भर गया था, वहां कुछ शोहदे आने जाने वाले लोगों के ऊपर पानी फेंक रहे थे और वहां से गुजरने वाले युवतियों और महिलाओं के ऊपर पानी फेंक कर अभद्रता कर रहे थे। उसमें yogi adityanath ने सदन में खड़े होकर ये बात कही, एक यादव का नाम लिया और एक मुसलमान का नाम लिया, बोले कि ये सब सौहार्द वाले लोग हैं और इनकी बुलेट ट्रेन बनाएंगे, इनकी रेल बनाएंगे। और जबकि उन दोनों, जिस हिंदू और जि, जिस यादव और जिस मुस्लिम का नाम इन्होंने संसद, इन्होंने विधानसभा के भीतर सदन में खड़े होकर लिया था, वो दोनों उस समय वहां नहीं थे। तो क्या मंशा yogi adityanath की है? ये बयान देकर सदन के भीतर से क्या yogi adityanath ने एक तरीके से इन लोगों को खुला आदेश दे दिया है, अघोषित आदेश दे दिया है कि अगर हम यादवों को कुछ कह रहे हैं कि भाई इनकी रेल बनाई जाएगी, ये सब सौहार्द वाले लोग हैं, इनकी रेल बनाई जाएगी, तो ये एक अघोषित आदेश है। पुलिस कहती है नेताओं को पकड़ करके तुमको मंगेश यादव बना देंगे। कथित फर्जी एनकाउंटर मंगेश यादव का किया और उसके बाद अब यादवों के घर पर इस तरीके से बुलडोजर चलाना। अब yogi adityanath का सदन का बयान सुनिए, आपको समझ आ जाएगा और, और सारी चीज़।
गोमती नगर की घटना, उस घटना में भी हम लोगों ने जवाबदेही तय की है। उसके अपराधियों की सूची भी मेरे पास आई है।
सत्रह सूची बोल रहे हैं ये,
अपराधी हैं, पहला अपराधी है पवन यादव, दूसरा अपराधी मोहम्मद अरबाज। ये सद्भावना वाले लोग हैं, यानी सद्भावना, अब इनके लिए सद्भावना ट्रेन चलाएंगे, इनके लिए बुलेट ट्रेन चलेगी, चिंता मत करो। और उस बुलेट ट्रेन की तैयारी की जा रही है।
ये सद्भावना वाले लोग हैं। यादव का नाम लेते हैं और बताते हैं सद्भावना वाले लोग हैं। सूची बोलते हैं हमारे पास आ गई है और दो नाम पढ़कर ये इशारा करते हैं ब्यूरोक्रेसी को। इस एक तरीके का ये इशारा है कि भाई आपको अब जो करना है आप करिए, हमने खुली छूट दे दी है, हमने बता दिया है कि यादव और मुसलमानों के लिए हमने इशारा कर दिया है। तो फिर yogi adityanath ये बात जो कहते हैं कि अगर झोपड़ी भी है, यहाँ पर कहते हैं कि अगर झोपड़ी भी है तो भी उसको पहले रहने का अलग इंतजाम किया जाएगा, उसके बाद बुलडोजर चला जाएगा, चलाया जाएगा। लेकिन ये 23 घर तोड़ दिए गए। ये उन यादवों के नाम हैं जिनके घर तोड़े गए हैं और ये 23 घर तोड़ दिए गए, लेकिन सरकार के मुंह से थूक नहीं निकला। इस वीडियो में इतना ही। आपकी क्या राय है आप ज़रूर बताइए, क्योंकि इस तरीके की एक तरफा कार्रवाई कतई ठीक नहीं है। एक लाइन से घर गिरा दिए जाएं, जबकि yogi adityanath का ये आदेश है कि किसी का भी घर तोड़ा जाए उससे पहले उसके रहने की व्यवस्था वगैरह की जाए, झोपड़ी भी है तो भी की जाए। लेकिन क्या ये कार्रवाई सिर्फ इसलिए कर दी गई क्योंकि सदन में उसके बाद yogi adityanath ने यादव और मुसलमानों पर बयान दे दिया और उसके बाद ब्यूरोक्रेसी को ये संदेश गया कि भाई अगर कहीं पर यादवों का घर है और वो फंस रहा है, वो किसी मामले में आ रहा है, तो फिर आप रियायत मत बरतिए। क्या ये अघोषित आदेश जा चुका है? क्या ये हो चुका है Uttar pradesh के भीतर? इस वीडियो में इतना ही। अपनी राय कमेंट में ज़रूर बताइए। नमस्कार।